हेलो स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है बच्चों? तो बच्चों आज ए, आपके काफ़ी कंसर्न था कि सेंटर सर काफ़ी दूर आया है, काफ़ी बच्चे चाह रहे थे कि अदर स्टेट में हैं सर अभी हम, तो क्या सेंटर चेंज हो सकता है? तो बच्चों आपको एनसीईआरटी ने अभी नोटिस निकाला है जिसके अंदर आप अपना सेंटर चेंज करवा सकते हैं। ठीक है, आप उनके साइट पे जाइएगा N C R T dot N I C dot in पे, एन टी एस सी पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आएगा examination N T S C one. ठीक है बेटा, तो यहाँ पे लिखा हुआ है change of examination centre for N T S C stage two, ठीक है, twenty twenty one and twenty twenty two. ठीक है, तो यहाँ पे आपको करना क्या है ध्यान रखिएगा, ट्वेल्थ अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन को इन्होंने रिलीज़ किया है। ठीक है बच्चों, और यहाँ पे इन्होंने ना चीज़ें पूरी क्लियर की हैं कि फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को जो भी चेंजेस करवाने हैं वो टिल फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर 2021 को आपको N T S C exam dot N C R T at the rate G O V dot in पे आपको मेल करना होगा। First of all. Second thing ये है कि आप with in the same state आप अपना सेंटर चेंज नहीं करवाओगे। ठीक है, अगर आप यूपी में हो, लखनऊ सेंटर आप चाहते हो कानपुर आ जाए तो वो पॉसिबल नहीं है। ठीक है, आपको ये वाला फॉर्मेट है वो फिल करके इनको देना है। ठीक है, इस फॉर्मेट को आप फिल कर दीजिएगा। फॉर्मेट को फिल करने के बाद आपको मेल करना है, जैसे मैंने मेल आईडी बताया अभी आपको N T S C exam dot N C R T at the rate G O V dot in पे। ठीक है, तो इसमें आपको करना क्या है, आपका नाम फिल करना है। ठीक है, from the state of either Rajasthan, Gujarat, Maharashtra, जहां से भी आप हो। ठीक है, स्टेट का रोल नंबर आपको यहाँ पे एंटर करना है, स्टेट का आपका नाम क्या वो रोल नंबर एंटर करना है, आपका name of the candidate, date of birth जो आपके एडमिट कार्ड में लिखा हुआ है, और किस स्टेट में आप जाना चाहते हो। फॉर एग्जांपल कोई यूपी का बच्चा है, अगर वो दिल्ली में जाना चाहता है एग्जाम देने तो वहाँ पे, और यहाँ पे सेंटर नंबर और उसका सिटी। ठीक है, ये सेंटर नंबर क्या है, जैसे मान लो कोई बच्चा है महाराष्ट्र का, उसका सेंटर महाराष्ट्र में आया है और वो राजस्थान में आना चाहता है। ठीक है, राजस्थान में ही मान लो अगर वो जयपुर में अब एग्जाम देना चाहता है तो बच्चों यहाँ पे राजस्थान के दो सेंटर हैं जयपुर के अंदर, एक तो जयपुर वन, एक जयपुर सेकंड। ठीक है, तो थर्टी या थर्टी वन जो भी आपको होगा वो आपको फिल करना है। अगर आप कोटा फिल करना चाहते हैं तो ट्वेंटी नाइन एंटर कर दीजिएगा यहाँ पे वो सेंटर नंबर, और उसके बाद में वो सिटी है। ठीक है, इसको फिर आप खुद साइन करके, ठीक है, इसका प्रिंट आउट लेके स्कैन करके, ठीक है, इस मेल आईडी पे आप लोगों को मेल कर देना है। ठीक है, ध्यान रखिएगा सिर्फ और सिर्फ आपके पास आज का और कल का दिन है, और फिफ्टीन तो परसों लास्ट डेट हो ही जाएगा, तो फटाफट से आप फिल कर दीजिएगा। ठीक है, दूसरी चीज़ काफ़ी बच्चों के दिमाग में ये भी है क्या सर दोबारा एडमिट कार्ड आएगा, तो अभी तक उन्होंने ऐसा कुछ अनाउंस किया नहीं है। ठीक है, बट ध्यान रखिएगा जैसे लास्ट ईयर भी इन्होंने एक लिस्ट निकाली थी, ठीक है, उस लिस्ट में उन्होंने लिखा था कि List of candidate whose request for change of examination centre accepted की अलग लिस्ट थी और रिजेक्टेड की अलग लिस्ट थी, ठीक है। वो लिस्ट शायद डिक्लेयर करेंगे, एडमिट कार्ड आपका यही रहेगा। और उसके अलावा कोई भी चेंजेस आपको अगर एडमिट कार्ड में करवाना है तो वो आप exam centre पे जाके ही करवा सकते हैं, अपनी ओएमआर के अंदर जो फिल करना है। जैसे लास्ट ईयर भी इन्होंने जी इसके बारे में नोटिफिकेशन दिया था, तो इस साल भी वही होने वाला है, ध्यान रखिएगा इस बात का, ठीक है बच्चों। तो I think और बाकी लोगों का एडमिट कार्ड I think आ गया होगा, ठीक है। जिन बच्चों को समस्या हो रही थी स्पेशली हरियाणा, झारखंड, आंध्रा वाले बच्चों को, तो उनके भी एडमिट कार्ड जो मुझे फीडबैक मिला है बच्चों से कि उनके एडमिट कार्ड अब डाउनलोड होने लग गए हैं, ठीक है बच्चों। कोई भी अगर कंसर्न हो, कोई भी इश्यू हो तो फटाफट से मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा, ठीक है बच्चों। और जाने से पहले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, ठीक है बच्चों। Bye bye.